एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे साप्ताहिक राशिफल में। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि आपका आने वाला ये सप्ताह यानी कि 15 से लेके 21 जुलाई का जो टाइम पीरियड है, हर एक राशि के लिए कैसा जाने वाला है, उनके करियर के लिए, उनकी love life, मैरिड लाइफ के लिए, हेल्थ के लिए, ओवरऑल उनके पूरी लाइफ में जितनी भी छोटी बड़ी चीज़ें होती है, हम हर एक एस्पेक्ट को कवर करने की कोशिश करेंगे। अगर आप हमारे चैनल पर बिल्कुल पहली बार आए हैं तो ये बिल्कुल शुभ मुहूर्त है, बेल आइकन दबा दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। आपको astrology, Numerology, palmistry से रिलेटेड कई सारी अपडेट्स हमारे चैनल से रेगुलर टाइम पे मिलती रहेंगी। इसी के साथ साथ एक और सूचना है आप सभी के लिए, आप में से कई सारे लोग astrology को प्रोफेशनली सीखना चाहते हैं, किसी की कुंडली देखकर उसको एक्यूरेट प्रेडिक्शन देना चाहते हैं उसकी कुंडली को देखकर, तो मैं लेकर आ रहा हूं astrology का लाइव बैच। हमारा ये नया लाइव बैच है जिसमें नए स्टूडेंट्स होंगे जो बिल्कुल बेसिक से लेकर एडवांस लेवल के कॉन्सेप्ट सीखेंगे, टेक्निक सीखेंगे। तो अगर आप भी इस लाइव बैच का हिस्सा बनना चाहते हैं, डिस्क्रिप्शन में कुछ कॉन्टैक्ट नंबर और एक गूगल फॉर्म का लिंक मिल जाएगा, उसमें आप अपनी डिटेल्स फिल कर सकते हैं, हमारी टीम आपसे कॉन्टैक्ट कर लेगी। और अब वीडियो को शुरुआत करते हैं। सबसे पहली राशि मेष राशि से। मेष राशि वाले जातकों, आपके लिए ये जो सप्ताह होने वाला है ये खुशियों से भरा हुआ है, अच्छा टाइम आने वाला है। ग्रहों की स्थिति देख रहा हूं तो यहाँ पे पता चलता है कि अगर बिजनेस करते हैं तो व्यापार में धन का लाभ हो जाएगा, अगर आप कहीं जॉब करते हैं तो जॉब में बॉस की शाबाशी मिल जाए, या फिर आपको किसी अच्छी जॉब का यहाँ पर नोटिफिकेशन मिल जाए, अपॉर्चुनिटी मिल जाए। सब कुछ ठीक है इस सप्ताह, मतलब जैसा जैसा आप चाह रहे थे कहीं ना कहीं चीज़ें वैसी करवट ले रही हैं आपकी तरफ से। बस एक चीज़ की यहाँ पे गड़बड़ी नज़र आती है, कुछ अनएक्सपेक्टेड इवेंट्स इस हफ्ते आपके साथ हो सकते हैं, वो भी यूजुअली खर्चों से रिलेटेड। आप गए थे मॉल में कि नहीं बस मुझे एक ही टी शर्ट खरीदनी है, लेकिन मॉल में घुसते ही आपको पसंद आ गई एक घड़ी और आपने जितना आपने सोचा था उससे ज़्यादा खर्च कर दिया। आप मिलने गए थे अपने दोस्तों से, सोचा था अरे यार आज तो दोस्तों से मिलने जा रहा हूँ, अपनी जेब से बिल्कुल खर्चा नहीं करूँगा, लेकिन दोस्तों ने कह दिया कि हम तो वॉलेट घर भूल आए हैं, आपको पैसे देने पड़ गए। इस तरह की कोई भी एक ऐसा इवेंट हो जाएगा जहाँ पे पैसे कम देने थे, ज़्यादा देने पड़ गए। वो चीज़ आप थोड़ी देर के लिए सोचोगे भी कि यार गड़बड़ हो गया, लेकिन उसको फिर रफा दफा भी कर दोगे। कुछ आदतें आपकी पुरानी यहाँ पर आपको परेशान करने अब लग जाएंगी। पुरानी टाइम थी सिगरेट जलाने की, सुट्टा पीने की आपकी, तो अब आपको लंग्स में प्रॉब्लम होने लग जाएगी, खांसी ज़्यादा आने लग जाएगी, थकने ज़्यादा लग जाओगे। तो कोई बुरी हैबिट अगर पास्ट में अपनाई थी, उस बुरी हैबिट का रिजल्ट धीरे धीरे आपको अंदाज़ा होने लग जाएगा कि यार गड़बड़ है, मंजन करते नहीं थे, दांत दर्द होने लग जाएंगे, कीड़े पड़ जाएंगे। इस तरह की कुछ छोट एक चीज़ भी आप इस सप्ताह नोटिस करोगे। जो लोग जॉब करते हैं, नौकरी करते हैं, यहाँ पर मैंने आपको जैसा पहले बताया कि अपॉर्चुनिटी आसपास ही कहीं ना कहीं से कानों में पड़ जाएगी और उसका आपको फ़ायदा उठाना है। हमारे लाइफ में कई बार चीज़ें ना आसपास ही चल रही होती हैं, ज़्यादा हम, लेकिन हम जो होते हैं, हम डिस्ट्रैक्टेड होते हैं। हमें लगता है कि यार हमारी लाइफ इतनी ईजी कैसे हो सकती है, जबकि अगर आप सही मायनों में देखोगे या जो लोग सफल हो गए उनसे बात करोगे, हमेशा चीज़ें सिंपल ही होती हैं। जिन चीज़ों को हमने ये सोच के नज़रअंदाज कर दिया कि यार इतनी आसानी से कैसे, एक्चुअल में वो उतनी आसानी से ही था। तो इस चीज़ का सबक कहीं ना कहीं आपको इस सप्ताह ज़रूर मिलेगा। जो स्टूडेंट्स हैं, आप अपनी पढ़ाई की तरफ थोड़ा ध्यान लगा दीजिए, क्योंकि ध्यान भटकता हुआ नजर आ रहा है। हेल्थ की बात करूंगा तो थोड़ा नरम सा स्वभाव रह सकता है। कुछ नया अपने बॉडी को लेकर आप कर सकते हैं, नया हेयर स्टाइल रख लिया, हेयर कट करवा लिया, नए तरह के कपड़े आपने अपनाने शुरू कर दिए, कोई नए कलर अपने बॉडी पे आपने, कोई टैटू बनाने के विचार आपके मन में आ गए। तो इस तरह से कुछ नई चीज़ों को आप अपने बॉडी पे आजमाएंगे, ट्राई करेंगे, जिससे भी आपको बेहतर लगेगा, थोड़ा मोटिवेटेड या फिर कॉन्फिडेंट फील हो सकता है। आपको हेल्थ वाइज में अपने स्टमक का, लीवर का ध्यान देना चाहिए। कुछ भी अगर आपको लगता है तो चेकअप कराने की जाने की सलाह हमारी तरफ से दी जाएगी आपको। बात करेंगे अगर आपकी love life की, तो love life मज़ेदार है, खुशनुमा है। अपने पार्टनर से अगर बहुत टाइम से मिले नहीं थे तो मिलेंगे, अच्छे खासे पल बिताएंगे, बहुत मज़े करने वाले हो जो लोग लव रिलेशनशिप्स में हैं। इवन लव मैरिज के बारे में भी सोच सकते हैं, बातचीत हो सकती है, लेकिन परिवार थोड़ा सा भी मानेगा नहीं। जीवन साथी हैं तो भी अच्छा समय, यानी कि शादी हो चुकी है तो भी अच्छा खासा समय यहाँ पे व्यतीत करते हुए आप नजर आ रहे हो। कहीं ना कहीं मेष राशि वाले जातकों आपको अपने करियर या फिर बिजनेस पे बहुत ज़्यादा विचार करने वाला ये सप्ताह जाने वाला है कि मैं कर क्या रहा हूँ, क्या मैं सही दिशा में जा रहा हूँ, क्या यही मेरी सही डायरेक्शन है। इसको लेकर भी आप काफ़ी ज़्यादा थॉट प्रोसेस इस सप्ताह चलाने वाले हो और एंड में कुछ अच्छा ही निकल कर आएगा। रेमेडी क्या करनी चाहिए? अगर इस सप्ताह आप किसी भी चीज़ से परेशान हैं तो लाल रंग के वस्त्रों को खूब ज़्यादा इस्तेमाल करिए। लाल रंग का रुमाल भी खुद के साथ कैरी कर सकते हैं और गर्म चीज़ों से थोड़ा संभल के, है ना, गाड़ी का साइलेंसर से पैर में चोट लग सकती है या फिर आप तवे से जल सकते हैं या फिर आपकी गर्म चाय से जीभ वगैरह भी इस सप्ताह जल सकती है। तो गर्म चीज़ों से, आग से भी इस सप्ताह आपको सावधानी रखनी चाहिए। तो ये था कैसा जाएगा मेष राशि का आने वाला ये सप्ताह। वीडियो में आगे बढ़ेंगे दोस्तों, बात करने वाले हैं 15 से लेकर 21 जुलाई का ये पूरा समय, पूरा सप्ताह वृषभ राशि के जातकों के लिए कैसा जाने वाला है। वृषभ राशि वाले जातकों इस सप्ताह कहीं ना कहीं जो पिछले हफ्ते आप कांड करके आए हैं ना, चीज़ों को बिगाड़ के आए हैं नोइंगली या अननोइंगली, कहीं ना कहीं इस सप्ताह में आप बिजी रहेंगे उनको ही सुधारने के लिए। पीछे आप जो काम चोरी कर कर आए हैं वो काम आपके ऊपर लद चुका है। अब आप इस सप्ताह यही फोकस करने वाले हो कि इनको धीरे धीरे करके अब मुझे मैनेज करना है और वापस से अपने पेस पर आना है। जैसे कोई स्टूडेंट है, उसे पिछले सप्ताह वो चैप्टर खत्म कर देना था लेकिन उसने नहीं करा, वो गर्लफ्रेंड के साथ घूमने चला गया, तो वो अब इस सप्ताह बैठकर उस चैप्टर को खत्म करेगा और जो इस सप्ताह करना था वो तो करना ही है। तो कहीं ना कहीं वर्कलोड, पुराना काम वापस से आपके ऊपर आ रहा है और आप उसको उसको लेकर चिंतित हो। याद रखिएगा, कभी भी वो काम आपको स्ट्रेस नहीं देता, चिंता नहीं देता जो काम आप कर रहे होते हैं। हमेशा स्ट्रेस उन चीज़ों को होता है जो चीज़ आप नहीं कर रहे होते हैं। आप, आप सोचते हो कि यार वो करना है, वो करना है, करना है, और नहीं कर रहे होते हो, स्ट्रेस वहीं पर होता है। इसलिए स्ट्रेस आएगा, करके ख़त्म कर देना, स्ट्रेस चला जाएगा। तो इस तरह की यही एक फिलॉसफी आपको कहीं ना कहीं इस हफ्ते आप अपनानी पड़ जाएगी। भरोसा यहाँ पर टूटता हुआ नजर आ रहा है। वृषभ राशि के जात को भरोसा किया था फ्रेंड पे कि वो आपको वो नोट्स दे देगा, वो काम कर देगा, वो प्रॉमिस फुलफिल कर देगा, एंड मोमेंट पे वो पलट जाएगा। तो अगर आपको लग रहा है कि फलाने भैया, फलाने जीजा या फलाना दोस्त आपका कोई एक्स वाई जेड काम करने वाला है, एक बार फ़ोन करके पूछ लेना, भाई पक्का कर दोगे ना? और अगर नहीं हुआ तो बी प्लान बी लेकर रेडी रहिएगा, अदरवाइज टाइम का लॉस हो सकता है। इस समय आप में कोई नया व्यापार शुरू करने का, कुछ नया काम करने का, कोई नया एग्जाम लिखने का, कुछ नई पढ़ाई करने का, कोई नया कोर्स परचेज करने का, पर्सनालिटी में कोई नया बदलाव लाने का खूब मन करेगा और छोटे-मोटे आप, अ, यहाँ पर स्टेप लेते हुए भी नजर आ रहे हैं। कोई नई हॉबी, कुछ नया पढ़ने का या अपने, अ, अपने आप को कुछ बेहतर करने का यहाँ बहुत इंटरेस्ट होने वाला है। कुछ छोटी-मोटी चीज़ें आप यहाँ पर स्टार्ट भी कर सकते हैं। लास्ट वीक आपका मैंने जैसा बताया था कि जैसा जाएगा वैसा गया होगा। इस सप्ताह आराम नहीं मिलने वाला और आराम के पीछे भागना भी नहीं है। इस सप्ताह आप अपने आप को जितना डिस्कम्फर्ट में डालेंगे उतना अगले आने वाला टाइम आपके लिए बेहतर होने वाला है। बच के रहिएगा, रात में कुछ ठंडा, कोई फल, कोई संतरा, कोई ठंडा पानी, कोई कोल्ड कॉफ़ी मत पीजिएगा। सर्दी जुकाम के प्रोन हो रखे हो आप, खांसते और छींकते हुए ये सप्ताह आपका जा सकता है। प्रेमी जीवन की बात करेंगे तो इस वीक जो प्यार मोहब्बत में पड़े हुए लोग हैं अच्छा साबित होगा। अच्छे पल बिताएंगे, अच्छी बातें करेंगे, रात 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 भर चैटिंग भी कर सकते हैं, घूमने फिरने का भी प्लान बना सकते हैं, सरप्राइज गिफ्ट वगैरह भी दे सकते हैं। मैरिज अगर हो रखी है आपकी तो लड़ाई झगड़ा होगा, शादीशुदा ज़िंदगी में थोड़ी सी तबाही मचाएगा, लेकिन कौन? आपका ही रिलेटेड कोई रिश्तेदार, कोई दोस्त, कोई पुरानी बात। अभी इस सप्ताह कुछ नया नहीं हुआ है, कुछ पुराना ही घपला है जो कि इस सप्ताह बाहर आएगा। याद रखिएगा इस सप्ताह हर चीज़ पुरानी थी जो इस सप्ताह वापस से खुलकर आएगी। इवन अगर आपकी हेल्थ की भी बात करूं तो इस सप्ताह पुराना कोई दर्द, पुरानी कोई चोट वो वापस से आ सकती है। ध्यान रखना इन चीज़ों का। करना क्या है, एक रेमेडी, आपको माता दुर्गा से कुछ कनेक्शन इस सप्ताह ज़रूर बिल्ड करना चाहिए। हो सके तो दुर्गा जी के मंदिर में जाइए, थोड़ी देर उनको निहारिए, माता से पूजा करिए, अपनी गलतियों के लिए क्षमा मांगिए और अपने बेहतर समय के लिए मनोकामना करिए। तो ये था कैसा जाएगा वृषभ राशि का आने वाला ये सप्ताह 15 से 21 जुलाई का टाइम पीरियड। अब हम वीडियो में आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे हमारी तीसरी राशि यानी कि आने वाला 15 से 21 जुलाई का टाइम पीरियड मिथुन राशि के जातकों के लिए कैसा जाने वाला है। मिथुन राशि वाले जातकों ये सप्ताह हवा हवाई है, भागते हुए घोड़े जैसा है आपके लिए। यानी कि कहीं पुराना दोस्त मिल गया, उसके साथ घूमने का प्लान बना लिया, बिजनेस के पर्पज से किसी ने कह दिया कि आइए एक बार, अ, मेरे घर आ जाइए, वहाँ बैठ के मीटिंग करें, तो गाड़ी में बैठकर वहाँ जा रहे हैं। कहीं ना कहीं प्रॉफिट के लिए, बिजनेस के लिए, अपनी जॉब के लिए, अपने पुराने दोस्तों से मिलने के लिए आप भागते फिरते रहोगे। चीज़ें बड़ी रफ्तार से सप्ताह होंगी। इवन मैं 21 जुलाई से पूछूंगा भी आपसे कि 15 से 21 जुलाई का टाइम पीरियड कैसा गया, तो आप कहोगे यार पता नहीं कैसे चला गया, ऐसे आया और ऐसे चला गया। यानी कि ये सप्ताह बड़ी स्पीड से आपका जाने वाला है। क्यों क्यों जाता है स्पीड से? जब आप एक के बाद एक के बाद एक के बाद चीज़ों में व्यस्त हो जाते हैं, बिजी हो जाते हैं। इस सप्ताह आपको कई व्यक्ति, कई नए तरह के व्यक्ति मिल जाएंगे, लेकिन वो आपसे कुछ फ़ायदा होगा, आपसे किसी चीज़ का उनका बेनिफिट होगा, वो उसी लिए अच्छा बिहेव कर रहे हैं आपके साथ, अदरवाइज वो अपना उल्लू सीधा कर रहे हैं। बहुत ज़्यादा दिल से मत लगाइएगा, चाहे लड़का हो चाहे लड़की हो चाहे कोई भी हो। आपको ऐसा लग सकता है कि वो आपका बड़ा सम्मान करता है, आपकी बड़ी रिस्पेक्ट करता है, नो, आपसे उल्लू सीधा करना चाहता है, आपसे मतलब निकालना चाहता है, इसलिए वो आपसे अभी अभी पोलाइट हो रहा है। जब भी हम ना यूटिलिटी प्रोवाइड करते हैं किसी को, हमसे किसी का कोई काम निकल सकता है ना, तो हमेशा लोग आपसे शुरुआत में अच्छा ही बिहेव करेंगे। जिस दिन उनका ये जो ऑरा है ये टूट जाता है ना, वो अपने असली रंग में आ जाते हैं। इसलिए आप अगर किसी चीज़ के लिए सर, कोई सर्विस देते हो, कोई प्रोडक्ट देते हो या कोई एडवाइस देते हो, उसके लिए आप यूजुअली चार्ज करते हो लोगों से, तो ये नया नवेला जो दोस्त का दोस्त मिला है ना, इनको फ्री में मत दीजिए, आप खुश रहेंगे। अदरवाइज नेकी करेंगे जूते खाएंगे इस सप्ताह आप। यहाँ पे और आगे बढ़ते हैं तो ये सप्ताह पिछले सप्ताह से काफ़ी बेहतर है। आपको अच्छी नींद भी आएगी, नई अपॉर्चुनिटीज़ भी मिलेंगी। कोई समस्या आ रही थी तो ऐसे आएगी, ऐसे ही उसका सोल्यूशन भी सामने आ जाएगा। लेकिन अगर आप 45 साल की उम्र से ज़्यादा हैं तो अपने बीपी का ध्यान रखिएगा, ब्लड प्रेशर की यहाँ पर चिंता आपको सता सकती है। प्रेम और वैवाहिक जीवन की अगर बात करें तो ये समय आपके लिए खुशनुमा है। आप क्वालिटी टाइम अपने पार्टनर के साथ समय बिताते हुए नजर आ रहे हैं। फ्यूचर की बातें, फ्यूचर के प्रॉमिसेस करते हुए भी नजर आ रहे हैं। अपने घर वालों से उनको मिलाने की भी प्लानिंग करते हुए नजर आ रहे हैं, या फिर साथ में किसी ट्रिप पे जाने की, किसी रिट्रीट सेंटर में जाने की भी बात करते हुए योजना बनाते हुए नजर आ रहे हैं। और क्या पता फ्यूचर में आप उसे क्रियान्वित भी कर दें। आप किसी धार्मिक आयोजन में भी अपने पार्टनर के साथ शामिल हो सकते हैं, किसी पार्टी वगैरह में भी। अगर आपकी शादी भी हो गई तो भी आप पे यही सारी बातें लागू होंगी। अब करना क्या है, एक रेमेडी है जो कि आप इस सप्ताह कर सकते हो। बुधवार के दिन भगवान शंकर पे दुर्वा जरूर अर्पित करिएगा और बेलपत्र अर्पित कर कर उनका जल से अभिषेक अगर आप कर देंगे तो ये सप्ताह आपके लिए बहुत ही ज़्यादा बेहतर जाने वाला है। तो ये था कैसा जाएगा मिथुन राशि का ये ओवरऑल 15 से 21 जुलाई का टाइम पीरियड। अब हम वीडियो में आगे आ चुके हैं दोस्तों और बात करने जा रहे हैं कि 15 से लेकर 21 जुलाई का ये पूरा सप्ताह कर्क राशि के जातकों के लिए कैसा जाने वाला है। कर्क राशि वाले जातकों, ये सप्ताह कहीं ना कहीं चिंता में व्यतीत होगा आपका। चिंता अच्छी नौकरी की, चिंता अच्छे समय कब आएगा, चिंता मैं पैसा कब कमाऊंगा, चिंता मेरे रिलेशंस कब अच्छे होंगे, चिंता मेरा स्वास्थ्य कब अच्छा होगा, चिंता कि जो मैंने डिज़ायर ड्रीम पाल रखे हैं उनको, उनसे रिलेटेड खुशखबरी मुझे कब मिलेगी। ये सारी चिंताएं जो आपने सोच रखी थी ये ओवर थिंकिंग में कन्वर्ट होंगी। और विचार विचार, सुबह उठे तो विचार, रात में सो रहे हैं तो विचार, इस तरह से ये सप्ताह कहीं ना कहीं आपका जा सकता है। आप में से जो लोग व्यापारी हैं वो अपने व्यापार को लेकर चिंता करेंगे, लेकिन उनकी ये चिंता फायदेमंद है। याद रखिएगा, चिंता, ओवर थिंकिंग या फिर मंथन करना, इन सभी चीज़ों में डिफरेंस बहुत होता है। चिंता यानी कि आपको पता है उसका सोल्यूशन पर आप कर नहीं रहे हो। ओवर थिंकिंग यानी कि आप अननेसेसरी तिल का ताड़ बना रहे हो, इतनी बड़ी प्रॉब्लम है नहीं, आपको लग रही है बड़ी प्रॉब्लम। मंथन, मंथन एक वो चीज़ होती है जिसमें आप ना प्रोज भी देख रहे हो, कॉन्स भी देख रहे हो, क्या बेहतर है क्या बेहतर नहीं, क्योंकि आपको कोई एक डिसीजन लेना है, आपको आइडेंटिफाई करना पड़ेगा आप इन तीनों में से किस में हो। और मैं कहूँगा कि आप जैसे व्यापारी हो, बिजनेस हो, तो आप मंथन वाले क्राइटेरिया में फंस जाना कि मेरा बिजनेस है उसको कैसे ग्रो करना है, उसको कैसे ऑटोमेट करना है, इसमें एआई आने वाला है, मार्केट बदल रही है, किस तरह से उसमें हमें अपनी पकड़ बनाए रखनी है। यहाँ पर आप याद रखिएगा कि अगर आप फॉरेन से, विदेशी लोगों से या विदेशी भूमि से, इंपोर्ट एक्सपोर्ट से किसी भी तरह से डील करते हैं तो ये समय आपके लिए थोड़ा सा टफ है। यहाँ पर जो विदेशी लॉ, या विदेशी जो नियम होते हैं, कानून होते हैं, इनको बड़ा बारीकी से देखकर उन पे अमल करिएगा। अदरवाइज़ अगर आपने अपनी इंडिया वाली अप्रोच लगा दी, भारत में यूजुअली हमें भारत के लोग देखते हैं, या फिर आप जहाँ पर भी जन्म लिया है वहाँ की अप्रोच आपने लगा दी तो मामला फंस सकता है। इसलिए जिस जैसा देश वैसा भेस, जैसे लोग वैसा भेस, आपको ये फिलॉसफी इस सप्ताह रखनी है। कोई बड़ा डिसीजन लेने से इस सप्ताह बचना चाहिए, सोचना खूब चलेगा, डिसीजन अगले हफ्ता ले लेंगे, कोई बात नहीं, थोड़ा सा चीज़ें डिले कर देंगे। आपका कोई बनता हुआ कार्य भी एंड मोमेंट पे रुकेगा जिसका वो लेकर दिल टूट सकता है। ये भी फेक प्रोमिसेस की वजह से होगा, या आपने किसी पर ओवरली डिपेंडेंट हो गए हो आप, और ये बात जब आपको किलसेगी ना, जब आपके दिल को लगेगी ना, तब आप बहुत ज़्यादा बदलोगे भी, आपका थॉट प्रोसेस भी इस सप्ताह बहुत चेंज हो सकता है। आप फोकस के साथ पढ़ाई ज़रूर कर पाएंगे इस सप्ताह, क्योंकि आपको पता चल जाएगा कि अगर मैंने अपने आप को काबिल लायक नहीं बनाया तो कहीं ना कहीं मुझे लोग अभी जो भाव दे रहे हैं या मुझे लोग अभी जितनी रिस्पॉन्सिबिलिटी मेरे ऊपर डाल रहे हैं वो मैं पूरी नहीं कर पाऊँगा। इसलिए कहीं ना कहीं आप पढ़ाई, अपने आप को एजुकेट करने में बहुत ज़्यादा टाइम इस सप्ताह डालने वाले हैं। प्रैक्टिकल होने का मन बहुत करेगा, लेकिन इमोशनल साइड में ये सप्ताह आपका चला जाएगा। धार्मिक स्थानों पे, मंदिर वगैरह में यात्रा घूमने का प्लान भी बन सकता है। अब अगर बात करूं आपके प्रेमी जीवन के बारे में, तो यहाँ पर थोड़ा सा ट्रस्ट कम हो रहा है आपका। आपको लगता था ये आदमी जैसा पहले था यार, अब वैसा है नहीं ये, क्योंकि इसके भाव बदल रहे हैं, इसका डिसीजन लेने का पैटर्न बदल रहा है, कहीं ना कहीं अब ये मुझको हल्के में लेने की कोशिश कर रहा है, इसकी जो प्रायोरिटीज़ थी अब वो थोड़ी शिफ्ट हो रही है। ये भावनाएं आपको अपने पार्टनर को लेकर आएंगी। इवन अगर आपकी मैरिज भी हो गई है तो उसमें भी ये चीज़ें आपको परेशान करेंगी। फिर बता रहा हूँ, ये सारी चीज़ें क्या हैं, ओवर थिंकिंग है, या तो चिंता है, या फिर मंथन चल रहा है। आप सोचिएगा कि आप किस क्राइटेरिया में गिर रहे हैं और उसके बाद जाकर आप डिसीजन लीजिएगा। लेकिन रेमेडी ज़रूर करिएगा। और रेमेडी है कर्क राशि वाले जात को इस सप्ताह आपके लिए कि आपको महालक्ष्मी अष्टक का पाठ ज़रूर करना चाहिए। फ्राइडे के दिन आपको लक्ष्मी जी की पूजा करनी चाहिए। फ्राइडे के दिन लक्ष्मी माता को आपको एक कमल का फूल अर्पित करना चाहिए। फ्राइडे के दिन आपको खीर का भोग भी लगाएंगे अगर आप माता लक्ष्मी को, तो आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होने वाला है, बेहतर होने वाला है। तो ये था कैसा जाएगा कर्क राशि का ये पूरा सप्ताह दोस्तों। अब वीडियो में हम आगे बढ़ चुके हैं, बात करने वाले हैं सिंह राशि के जातकों के लिए। सिंह राशि वाले जातकों का 15 से 21 जुलाई का टाइम पीरियड कैसा जाने वाला। सिंह राशि वाले जातकों, ये सप्ताह आपके लिए खर्च बढ़ाएगा, लेकिन इसका असर आप पर बहुत ज़्यादा नहीं आएगा, क्योंकि उसको मेंटेन करने के लिए या तो आपकी फैमिली का बैकअप आ जाएगा या फिर आपके दोस्त यारों का बैकअप आ जाएगा आपके सामने, या आपने ही बैकअप पहले से क्रिएट कर रखा था वो आएगा। यहाँ पर हमें समझ में आता है कि जब हम फ्यूचर प्लानिंग करते हैं तो समस्याओं के समय हमें किस तरह से वो फ्यूचर प्लानिंग काम आती है। तो खर्चा आएगा, अचानक से खर्चे आएंगे जो एक्सपेक्टेड नहीं थे वो भी आएंगे, ज़रूरी लगेंगे सारे के सारे, आप उन्हें करोगे भी, लेकिन आप परेशान नहीं होंगे। व्यापारियों की बात करें तो जो लोग व्यापारी हैं सामान्य से अधिक मेहनत करेंगे। जिन लोगों पर आप समझते थे यार इस पर तो मैं आंख बंद करके विश्वास कर सकता हूँ ना, थोड़ा सा विश्वास डगमगाएगा, पूरा नहीं, आपके मन में उसको लेकर डाउट भी आ सकता है कि यार मैंने इस पर ट्रस्ट करके ठीक किया या नहीं किया। जिन दोस्तों पे आप ट्रस्ट कर रहे हो कि यार ये तो कोई दुनिया इधर की उधर हो जाए, ये तो मेरा सगा है, उन पे भी थोड़ा विश्वास डगमगा सकता है। यहाँ पर फ़ायदा सिर्फ और सिर्फ आपकी पर्सनालिटी देने वाली है। आप जिस तरह के व्यक्ति हैं, आप एक ऐसे व्यक्ति हैं कि आपको कितना भी गिरा दिया जाए, कितना भी डिमोटिवेट कर दिया जाए, कहीं ना कहीं आप एक आशा की किरण खोज लेते हैं और अपने आप को वापस से रिसरेक्ट करके फीनिक्स की तरह बाहर आ जाते हैं। यहाँ पर अगर बात की जाए जो लोग गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड कुछ तैयारी कर रहे हैं तो यहाँ पर आपको अभी और कड़ी मेहनत करने की ज़रूरत है। सफलता अभी थोड़ी सी दूर नज़र आती है। स्टूडेंट्स का ध्यान पढ़ाई की जगह दूसरी चीज़ों में भी व्यस्त होता हुआ नजर आ रहा है, खासतौर पे प्यार में। कुछ कुछ को लवेरिया हो गया, लवेरिया में वो अपनी पढ़ाई, पढ़ाई को, पढ़ाई को मलेरिया हो गया और आपको लवेरिया हो गया है। स्टूडेंट्स की अगर बात करूँ तो इस तरह से फंसोगे, टाइम वेस्ट हो जाएगा। टाइम इज़ मनी. कई बार ये चीज़ हमें बहुत जीवन में बाद में नज़र आती है, अ, समझ में आती है, तब तक बहुत लेट हो जाता है। अभी आपके पास टाइम है, उस टाइम का पूरा यूज़ करिए। ये सब चीज़ें बहुत बाद में बहुत अच्छी तरीके से हो सकती हैं। योग ज़रूर करेंगे, साधना ज़रूर करेंगे, ध्यान ज़रूर लगाएंगे, अपने मन को स्थिर ज़रूर रखेंगे, मन को बलवान ज़रूर बनाएंगे। प्रेमी जीवन की बात करेंगे तो love life में यहाँ पर अगर कोई विवाद चल रहा था तो ख़त्म हो जाएगा, सुधार आएगा, ज़्यादा मज़े आएंगे आपको love life में, परेशानियाँ दूर भाग जाएंगी। शादीशुदा व्यक्ति आप अपने घर में असल में मैरिड लाइफ का आनंद उठाते हुए नजर आएंगे। आपका पार्टनर कंधे से कंधा मिलाकर चल सकता है। कई सारे एंजॉयमेंट वाले चीज़ों पे भी आप साथ में जा सकते हो, मांगलिक कार्यों में भी एक साथ शिरकत कर सकते हो। उपाय के तौर पे मंगलवार के दिन हनुमान चालीसा का पाठ करें और सिंदूर या फिर तिलक लगाकर, केसर का तिलक, चंदन का तिलक, सिंदूर का तिलक लगाकर माथे पर ज़रूर घर से बाहर निकलें पूरे सप्ताह। तो ये था कैसा जाएगा सिंह राशि वालों का आने वाला ये पूरा वीक। वीडियो में आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे 15 से लेकर 21 जुलाई का समय कन्या राशि के जातकों के लिए कैसा जाने वाला है। कन्या राशि वाले जातकों, ये सप्ताह कहीं ना कहीं आपकी फैमिली के अराउंड घूमेगा। फैमिली में वाइफ आ गई, माता पिता, भाई बहन, रिश्तेदार आ गए और उनकी खुशहाली, उनको लेकर चिंताएं, उनकी फाइनेंशियल अपलिफ्टमेंट, उनकी खुशियों को पूरा करना, उनकी लाइफ में अच्छा अनुभव उनको करवा देना, ये सारे विचार, इन सारे विचारों को लेकर आपके लिए गए एक्शंस कहीं ना कहीं ये सप्ताह इसी के अराउंड घूमने वाला है। अगर आप एक निवेशक हैं जो शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करता है, शेयर मार्केट में निवेश करता है, तो भरपूर लाभ उठाएंगे। आपके पुराने इन्वेस्टमेंट भी आपको अच्छा खासा मुनाफा देकर जाएंगे। यहाँ पर देखा जा रहा है कि आप कहीं ना कहीं डिजिटल टेक्नोलॉजी, एआई जैसी नई चीज़ों को सीखने में आपका मन लग रहा है। जो चीज़ें अभी तक आपको बिल्कुल नहीं आती थी, आप उनसे डर नहीं रहे हो और सामने से आप लोगों से बोल रहे हो मुझे क्या ये सिखा सकते हो, मुझे ये सीखना कहाँ से सीख सकता हूँ मैं। यही चीज़ आपको इस सप्ताह सबसे बेस्ट है आपके लिए चीज़ सीखना, लर्न करना हमेशा शुरुआत में बड़ा कठिन लगता है कि यार इतना सारा मैं कुछ कैसे सीखूंगा, मैं सीख भी पाऊंगा या नहीं सीख पाऊंगा। लेकिन द डे यू स्टार्ट, जिस दिन आप वो शुरू कर देते हो ना, मज़ा आ जाता है। आप उसके बाद उसमें खो जाते हो, उसके बाद उसे करते रहते हो। और कहीं ना कहीं कन्या राशि वाले जो लोग होते हैं, कमियां निकालने में बड़े माहिर होते हैं। दूसरे लोग क्या गलतियां कर रहे हैं, दूसरे लोग कहाँ चूक मार रहे हैं, कन्या राशि वाला पता नहीं स्वाभाविक रूप से वो चीज़ें पकड़ लेता है। इसीलिए अगर आपका कुछ काम करने का मन करे तो आप वो काम कर सकते हो, दूसरों ने जो गलतियां करी उन्हें ठीक कर कर, और आप इसमें आउट ऑफ बिजनेस भी बना सकते हो। लेकिन याद रखिएगा, अगर हेल्थ की बात कर रहा हूँ, नसों में दर्द दिखाई दे रहा है, कमजोरी महसूस हो रही है, इस सप्ताह एक बार हॉस्पिटल के चक-, चक्कर लगाइएगा, वहाँ जाके थोड़ा सा ब्लड चेकअप करा लीजिएगा, या अगर आप कहीं पे ब्लड डोनेट कर सकते हैं और इस सप्ताह आपको मौका मिल रहा है, थोड़ा सा सर्च करो, मिल जाएगा, वहाँ जाके अपना ब्लड डोनेट कर दीजिएगा। बात करेंगे आपके प्रेम और वैवाहिक जीवन के बारे में, तो ये सप्ताह मुझे लग रहा है कि, अ, मोटा-मोटा ठीक है, आपका लव रिलेशन भी ठीक है, रूठे हुए लोग मान रहे हैं और जो माने हुए लोग हैं वो ठीक से हैं, बहसबाजी कम हो रही है, थोड़ी बहुत खिटपिट ज़रूर हो सकती है मैरिड लाइफ में, लेकिन उ-, उसमें भी अगर आप अपने शब्दों को बहुत ढंग से इस्तेमाल करो तो शांत से ही आपका वैवाहिक जीवन जाने वाला। उपाय के तौर पे कन्या राशि गणेश जी को दुर्वा घास ज़रूर अर्पित कीजिएगा, गणपति अथर्वशीष का पाठ भी आप कर सकते हैं। और इस सप्ताह अगर आप डोनेशन करना चाहें तो किसी कन्या को भोजन या वस्त्र का दान जरूर करिएगा। तो ये था कैसा जाएगा कन्या राशि का आने वाला ये पूरा सप्ताह। वीडियो में आगे बढ़ेंगे दोस्तों, बात करेंगे 15 से लेकर 21 जुलाई का टाइम पीरियड तुला राशि के जातकों के लिए कैसा होने वाला है। तुला राशि वाले जातकों, ये समय कहीं ना कहीं आपके जॉब के लिए थोड़ा सा ऐसा होने वाला है कि ओहो, अब मुझे अपने जॉब पे पूरा फोकस करना है, मैं जो काम कर रहा हूँ इसमें ग्रोथ कितनी है, मैं जिस कंपनी के साथ जुड़ा हूँ इस कंपनी की ग्रोथ कितनी है, मेरी पर्सनल ग्रोथ कैसे हो सकती है। अभी का सोच के मत चलिए तुला राशि वाले जातकों, आने वाले 10 सालों में आप कहाँ पे हो, क्या करना है, ईच एंड एवरी ईयर कौन सा स्टेप लेना है, एक दिन बैठ के सोचने का वक्त आ चुका है। और जब आप सोचोगे थोड़ा घबराओगे, थोड़ा कंफ्यूज हो जाओगे, थोड़ी बातें नहीं समझ में आएंगी, टेक द हेल्प. यहाँ पर अब मौका आ चुका है आपसे जो ज़्यादा अनुभवी हैं, ज़्यादा एक्सपीरियंस है, जो उस रास्ते पे पहले चल चुके हैं, उनसे अनुभव लीजिए, उनसे एक्सपीरियंस करिए। ऐसे लोगों की PODCAST सुन सकते हैं, ऐसे लोगों की आप पुस्तकें, किताबें पढ़ सकते हैं, बायोग्राफी पढ़ सकते हैं। ये हफ्ता आपको काफ़ी मोटिवेट करके चला जाएगा और कहीं ना कहीं आप देखोगे कि एक बहुत बड़ा खुशनुमा भविष्य आपके लिए बाहें फैलाकर खड़ा हुआ है। इस सप्ताह तरक्की जॉब में, बिजनेस में मिलती हुई नजर आती है, बड़े अवसर भी मिलते हुए नजर आते हैं। स्वास्थ्य के लिहाज से थोड़ा सा कमज़ोर म-, मालूम पड़ता है, इन्फेक्शन, एलर्जी, लीवर, पेट की समस्याएं कहीं ना कहीं आपको पर-, प्रॉब्लम देके जाएंगी, पर ये सारी प्रॉब्लम्स हल्की फुल्की है, ज़्यादा नहीं है। प्रेम जीवन की बात करेंगे तो बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड झगड़ा करोगे, लड़ाई झगड़ा करोगे, गलतफहमियां बढ़ जाएंगी, ईगो बीच में आएगा, शक की निगाह से एक दूसरे को देख सकते हो, एक एक दिन, दो दो दिन ब्लॉक हो सकते हो एक दूसरे के साथ, लेकिन फिर से ठीक हो जाएगा। तो आपका 300वीं बार ब्रेकअप होकर 301वीं बार आपका पैचअप भी हो जाएगा। शादीशुदा ज़िंदगी खुशहाल है, उसमें किसी तरह का उतार चढ़ाव नहीं नजर आता है। उपाय के तौर पे आपको सफ़ेद वस्त्र गरीबों में अगर आप दान कर सको तो ज़रूर करिएगा। फ्राइडे के दिन, शुक्रवार के दिन श्री सुक्तम का पाठ करना आपके लिए बेहद बेहद भाग्यशाली साबित हो सकता है। तो ये था 15 से 21 जुलाई का टाइम पीरियड तुला राशि के जातकों के लिए। वीडियो में अब हम आगे आ चुके हैं, हम बात करने वाले हैं 15 से 21 जुलाई का ये पूरा सप्ताह वृश्चिक राशि के जातकों के लिए कैसा होने वाला है। वृश्चिक राशि के जातकों ये सप्ताह धन योग है, पैसा खूब बन सकता है, धन कहीं फंसा था, किसी को उधार दिया था, वापस आ सकता है। यहाँ पर देखा जा रहा है कि आपका औहदा आपकी कंपनी में, आपकी टीम में बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। व्यापार है, बिजनेस कर रहे हैं तो स्मूथ जा रहा है जैसा जाना चाहिए था। कहीं ना कहीं आपके डेटा और आपका स्टेटिस्टिक्स आपको वही सलाह देगा कि हाँ स्मूथ ही जा रहा है। आंखों को लेकर सावधान रहिएगा। अगर नशे की आदत है तो बहुत ज़्यादा नशा इस सप्ताह आपके दिमाग को ख़राब कर सकता है और दिमाग से लेने वाले जो फैसले हैं उनमें भी आप जल्दबाजी कर सकते हैं या डिले कर सकते हैं। तो नशा अगर नहीं करते तो कोई बात नहीं, चिल, बिल्कुल कोई समस्या नहीं, लेकिन करते हैं तो सावधान होने का वक्त आ जाए। ये सप्ताह सिखा देगा आपको कि सावधान, सावधानी किसे कहते हैं। स्टूडेंट्स को अपने शिक्षकों का यहाँ पे पूर्ण सहयोग मिल रहा है। शिक्षकों का सहयोग जितना मिल रहा है उससे ज़्यादा मांगना पड़ेगा। तो वृश्चिक राशि वाले जातकों, अगर आप इस सप्ताह आगे चलकर जो आप डिजर्व करते हो वो मांग रहे हो और जो नहीं भी डिजर्व करते हो उसके लिए भी तुक्का मार रहे हो, तो कहीं ना कहीं आपको अनएक्सपेक्टेड रिजल्ट मिल सकते हैं। आपको, आप डिजर्व करते थे कि मेरी सैलरी 100 रुपये बढ़ जाए, लेकिन आपने तुक्के में बोल दिया कि सर 150 तो बढ़नी चाहिए, क्या पता वो चीज़ हो जाए। तो यहाँ पर अपने आप को कम आंकने वाली जो, अ, हरकत है उसको छोड़कर जो नहीं इमेजिन किया है, जो नहीं अपने आप को सोचते हैं, उन थॉट्स को आपको प्रेस करना है, उनको बढ़ावा देना है। वैवाहिक जीवन के, प्रेम जीवन की अगर बात करें तो ये सप्ताह, उम, कहूँगा बहुत अच्छा नहीं है। अगर आप ऑलरेडी किसी रिलेशनशिप में हैं, शक पैदा होता है, लड़ाई झगड़े भी होते हुए नज़र आते हैं, अननेसेसरी बातों में समय व्यर्थ हो रहा है, ट्रस्ट बिल्डिंग नहीं हो रही, ट्रस्ट लूज़ करने के सारे सारे काम आप कर रहे हो। इवन आपका प्रेमी, अ, आपको ऐसा लग सकता है कि धोखा दे रहा है, चीट कर रहा है, किसी और जगह टाइम दे रहा है या किसी और जगह बातें ज़्यादा कर रहा है। जितना हो सके ओवर थिंकिंग से अपने आप को दूर रखिएगा। जब आप सशक्त होते हो ना, जब आपको पता है, एक आपको एग्जाम्पल देता हूँ। फॉर एग्जाम्पल, आपके हाथ में एक 10 ग्राम सोने की ईंट है, आप सड़क पे खड़े होकर लोगों को कह रहे हो लो सोने की ईंट चाहिए, सोने की ईंट चाहिए, सोने की ईंट चाहिए। अगर कोई नहीं ले रहा है ना, आपको बुरा नहीं लगेगा, क्योंकि आपको पता है कि आपके अंदर क्या वैल्यू है, आपके हाथ में क्या वैल्यू है। आपको हमेशा लगेगा सामने वाला, अरे यार ये बेवकूफ़ है यार, इसने भी मौका खो दिया, इसने भी मौका खो दिया। इसीलिए अपने आप को सशक्त करिए कि आप एक अच्छे पार्टनर हैं, चाहे आपसे कोई शादी करना चाहे, चाहे आपके साथ कोई रहना चाहे, you are a good person. और आपके साथ जो रहेगा वो खुशी रहेगा, वो अच्छा ही रहेगा। जिस दिन आप ये इंश्योर कर लेंगे तो जो आपको छोड़ कर जाएगा ना, आप उस पर हंसोगे, आपको तरस आएगा उस पर। उपाय के तौर पर इस सप्ताह आपको सुंदरकांड का पाठ जरूर करना चाहिए और अगर ये काम सपरिवार हो सके तो उससे ज़्यादा अच्छी बात और क्या हो सकती है। तो ये था कैसा जाने वाला है वृश्चिक राशि का आने वाला ये पूरा सप्ताह। अब बात करेंगे धनु राशि के जातकों के लिए। धनु राशि वालों, 15 से 21 जुलाई का टाइम पीरियड आपकी राशि के लिए कैसा होने वाला है, चलिए इस पे थोड़ा सा रोशनी डालते हैं। धनु राशि वाले दोस्तों, शत्रुओं से छुटकारा मिलने वाला है। जो लोग आपको बिजनेस में, करियर में, जॉब में कलीग्स बनकर, दोस्त बनकर पीठ के पीछे छुरा घोंपते थे ना, कहीं ना कहीं वो अब टाटा बाय बाय हो जाएं। कहाँ चले गए, क्यों चुप हो गए, शायद आपको भी ना पता चले, लेकिन उनकी समस्याएं कम हो जाएंगी। इसी तरह से अगर किसी कोर्ट कचहरी में फंसे हुए थे तो मामले में राहत मिल सकती है, आपके हक में फैसला आ सकता है। स्वास्थ्य में लेकिन सावधान रहिएगा धनु राशि। धनु राशि अपने गले को लेकर थायराइड की प्रॉब्लम बढ़ सकती है, कोलेस्ट्रॉल की प्रॉब्लम बढ़ सकती है, नसों में दर्द, दांतों की खराबी परेशान कर सकती है। यदि आपने कोई नई प्रॉपर्टी खरीदनी है, नई गाड़ी खरीदनी है, मोटा पैसा खर्चा करना है, तो इस सप्ताह ये डिसीजन लेना बेहतर साबित होगा। किसी तरह की कोई समस्या और नहीं आती है। प्रेम संबंधों की बात करेंगे तो यहाँ पर पुराने सिकवे भूलकर कोई पुराना साथी वापस आएगा, फ़ोन करेगा, आपसे कहेगा कि एक बार फिर से मौका देके देखते हैं एक दूसरे को, शुरुआत करते हैं, या आप किसी पुराने व्यक्ति के पास जा सकते हो और कहीं ना कहीं पुरानी चीज़ दोबारा से एक नया रूप ले सकती है। यदि आप सिंगल हैं तो इस सप्ताह नया प्यार, नई शुरुआत हो सकती है। शादीशुदा लोगों के लिए ये जीवन आनंद की अनुभूति देता हुआ नजर आता है। ससुराल पक्ष के लोगों में आपस में दिक्कत होगी, पर आप अपने पार्टनर के साथ बेहतर रहोगे, उनके साथ रिलेशन आपके अच्छे रहेंगे। रेमेडी के तौर पर आपको अपने इष्ट देवी, इष्ट देवता की पूजा जरूर करनी चाहिए। और अगर आपको नहीं पता आपकी इष्ट देवी, इष्ट देवता क्या है, तो सब कुछ महाकाल है। आप भगवान शिव की पूजा वंदना, उनके शिवलिंग पे जलाभिषेक जरूर करिएगा। तो ये था कैसा जाएगा धनु राशि का आने वाला ये पूरा सप्ताह। अब हम वीडियो में आगे बढ़ेंगे दोस्तों, बात करेंगे 15 से 21 जुलाई का टाइम पीरियड मकर राशि के जातकों के लिए कैसा होने वाला। मकर राशि वाले जातकों, चीज़ें लेट हो गई हैं, मुझे बहुत जल्दी ये काम कर देना चाहिए था, ऐसी भावनाएं आपके मन में आएंगी। अब मैं सक्सेस से, सफलता से, उस चीज़ से थोड़ा सा पीछे हूँ, थोड़ा मेरा शेड्यूल से मैं पीछे हूँ। कहीं ना कहीं आपको लगेगा कि अगर मुझे मुझे स्पीड पकड़नी पड़ेगी इस सप्ताह, मेरे रुके हुए कामों को मुझे बनाना पड़ेगा। इवन आपको ये भी लग सकता है कि वर्क प्लेस पर आप पर ज़्यादा काम डाला जा रहा है या आपको ठीक से मान सम्मान नहीं दिया जा रहा है। इस समय आप अपने बड़े बुजुर्गों के साथ बैठकर, अपने फैमिली के साथ बैठकर ज़्यादा समय बिताने वाले हैं। साथ ही साथ आपके द्वारा दी गई सलाह, आप जिसको सलाह दोगे ना इस सप्ताह, वो आके लौट के तारीफ करेगा, यार तुम्हारी बात लग गई यार, तुम बहुत सही बोल रहे थे। आपकी नौकरी में यहाँ पे स्टेबिलिटी नज़र आती है, लेकिन हाँ भाई मैंने वर्कलोड, काम में दब जाना, शेड्यूल से पीछे चलना, ये चीज़ें कहीं नहीं जा रही हैं। ये चीज़ें ओवरऑल आप अपने देख सकते हो अपने करियर में या फिर अपने बिजनेस के तौर पे। यहाँ पर देखा जा रहा है कि कई सारे मकर राशि वाले जातक कुछ नया शुरू करने की कोशिश कर रहे हैं, जैसे स्टार्टअप है, कुछ एंटरप्रेन्योरशिप की जर्नी शुरू करना चाहते हैं। कई सारे मकर राशि के जातक स्पिरिचुअल लाइफ भी स्टार्ट करना चाहते हैं, गवर्नमेंट जॉब की तैयारी भी करना चाहते हैं। तो आप इनमें से कुछ भी नया अगर शुरू करना चाहते हैं तो आपको एक बार अपनी कुंडली ज़रूर दिखवानी चाहिए और उसके बाद ये बड़ा फैसला अगर लाइफ का है तो ज़रूर लेना चाहिए कुंडली दिखवाने के बाद। प्रेमी जीवन की बात करता हूँ यहाँ पर, तो यहाँ पर आ, देखा जा रहा है मकर राशि अच्छा खासा सामंजस्य है, मोटा मोटा जैसा चल रहा था, सपोर्ट कर रहे थे, प्यार कर रहे थे, खुशनुमा थे, शादीशुदा भी हो गए हैं तो भी रोमांस वैसा का वैसा ही है, ठीक ठाक है, अच्छा है, बहुत ज़्यादा बेकार नहीं है, बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं है, कुछ बहुत ज़्यादा चेंजेस नहीं नज़र आते। कहीं ना कहीं इस तरह का आपका प्रेमी जीवन इस सप्ताह जाएगा। सात प्रकार के अनाज का दान करना एक अच्छा उपाय है और अगर आप किसी भी तरह से डॉग्स को सर्व कर सकें तो वो भी एक अच्छा रेमेडी आपके लिए इस सप्ताह होने वाला है। अब हम वीडियो में आ चुके हैं एंड की तरफ और हम बात करने जा रहे हैं हमारी प्यारी राशि कुंभ राशि। कुंभ राशि के जातकों के बारे में बात करेंगे कि उनका 15 से 21 जुलाई का टाइम पीरियड कैसा जाएगा। कुंभ राशि वाले जातकों, अगर आप मेरे वीडियोस को रेगुलरली फॉलो करते हो तो मैंने आपको पिछले एक दो महीने से मैं सोचूंगा कि आपको संकेत दिए हैं कुंभ राशि वाले पटरी पे आने वाले हैं। कुंभ राशि वालों को जो शनि की साढ़े साती ने तबाही मचाई थी ना, अब बहुत हो गया, अब कई साल बीत चुके हैं उस चीज़ को। कुंभ राशि वाले कहीं ना कहीं शनि से अब वाकिफ हो गए हैं कि बेटा तुम तुम क्या क्या करते हो मुझे पता चल चुका है। इसलिए अब कुंभ राशि वाले जातकों को समझ में आ चुका है कि मेहनत ही एक असली रास्ता है, डिसिप्लिन, और जिस जिन कामों को हम मना करते चले आए हैं, जिन कामों को हम इग्नोर करते चले आए हैं, कहीं ना कहीं हमारी सफलता वहीं छुपी हुई है। इसलिए पहली चीज जो कुंभ राशि वाले करेंगे, अपने आप को स्टेबल करेंगे, दोबारा से अपने आप को पटरी पर लेकर आएंगे। जिस तरह से वो पहले फंक्शन करते थे उसी चीज को वापस लेकर आएंगे और बेहतर तरीके से। इंप्रूवमेंट नजर आती है कुंभ राशि वालों में। लुक्स को देख लीजिए तो इंप्रूवमेंट नजर आती है, काम करने के तरीके को देख लीजिए, प्रॉमिसिंग नेचर नजर आ रहा है यहाँ पे कुंभ राशि वालों का। नई जॉब, नया तरीका, नया ट्रांसफॉर्मेशन नजर आ रहा है। अब आप शनि की साढ़े साती की उस फेज में आ चुके हो जब आपने शनि को देख लिया वो कैसा कर सकता है, अच्छा बुरा सब आपने उसको देख लिया, लेकिन आपको एक बात समझ में आ गई कि बिना कर्म के कुछ नहीं है इस जीवन में। मेहनत तो हमें करनी है, हमारा कुछ पेंडिंग कर्म था तभी तो हम इस जीवन में मृत्यु लोक में आए हैं, हम उससे वापस भाग नहीं सकते। एक चीज़ कुंभ राशि वालों आपके साथ ज़रूर हो रही होगी पास्ट में, साल दो साल पहले भी और अभी भी होगी और आने वाले तीन साल और होगी। आप करोगे ज़रूरत से ज़्यादा मेहनत, आप अपने आप को फंसाओगे ज़रूरत से ज़्यादा चीज़ों में, और आपको हर बार ऐसा लगता रहेगा कि मैं कुछ नहीं करता, मैं बिल्कुल मेहनत नहीं करता, मैं कोई काम नहीं करता, मुझसे तो कुछ होता ही नहीं है। इवन स्पाइट, क्या पता चार पांच लोग आपके आसपास बोल भी रहे हो, अरे यार तुम तो कर तो रहे हो यार इतना काम, इतनी मेहनत कर तो रहे हो। क्योंकि शनि की साढ़े साती जब चलती है ना, तो मेहनत करता हुए इंसान को यही लगता है कि ये मेहनत थोड़े, इस इसको थोड़ी मेहनत कहते हैं, मेहनत तो कुछ और होती है। लेकिन असल में जब ये साढ़े साती खत्म होगी तब आपको रियलाइज़ होगा कि आप कैसे थे, आप क्या-क्या कर रहे थे। तो ये होगा जब जब किसी की शनि की दशा चली है, शनि की साढ़े साती चली है, तो इस तरह के एक्सपीरियंसेस कहीं आए हैं। लव रिलेशंस की बात करूं तो कुंभ राशि वालों मजे में हो, ठीक है। लव रिलेशन जो चल रहे हैं, लड़ाई झगड़े भी करते रहोगे, प्यार भी करते रहोगे, और वो तरह तनी चलती रहेगी, प्यार रिलेशन भी चलेगा, रिलेशनशिप कहीं टूट नहीं रहा है, लड़ाई झगड़े भी कहीं नहीं जा रहे हैं, सब कुछ हो रहा है इस सप्ताह आपके साथ। याद रहे इस सप्ताह बहुत ज़्यादा फिजिकल एक्टिविटी, जैसे बहुत ज़्यादा काम में थक जाना, दौड़ भाग करना, खेल कूद बहुत ज़्यादा करना, ऐसे करके आप अपने आप को, अपनी बॉडी को थका सकते हो, जिस वजह से कोई हेल्थ इशू पकड़ सकता है आपको। ठीक ठीक रहिए, नॉर्मल हेल्थ खेलिए कूदिए, नॉर्मल जिम करिए, ऐसा ही करिए। जो लोग शादीशुदा ज़िंदगी बिता रहे हैं, लड़ाई झगड़े हो सकते हैं उनकी ज़िंदगी में, लेकिन फिर वही कहूँगा, टूटेगा कुछ नहीं, रहना सबको साथ में ही है, तो बस लड़ झगड़ के फिर से एक रात में मीठी मीठी बातें करके आपको सो जाना है। कुंभ राशि वाले जात को यहाँ पर आ, एक बात मेरी याद रखिएगा, आज मैं इस वीडियो में बोल रहा हूँ, ये बात आप पे आने वाले कई सालों तक लागू होगी और ये मैं शनि की साढ़े साती को अपने दिमाग में रख के बोल रहा हूँ। कोई और नहीं है, कोई नहीं आएगा साथ देने, कोई नहीं आएगा चीज़ों को बेहतर करने, कोई नहीं आएगा आपका हाथ पकड़ने। आपका हाथ आप खुद ही पकड़ने वाले हो, अपने आप को खुद ही सुधारने वाले हो। कर लीजिएगा। शनि बहुत कुछ देता है, जिनको दिया है इस पूरे साढ़े साती में उनको पता है, और आया शायद आपका समय अभी नहीं आया होगा जो मुझे सुनना है, पर आएगा ज़रूर। तीन साल बचे हैं लगभग, मोटे मोटे तीन साल से थोड़ा कम ही समय है, लेकिन आएगा समय। ओके, तो इसलिए अपने हाथ को खुद ही, अपनी कमियों को खुद ही सुधारना है, अपने आप को खुद ही मेहनत करनी है, करते रहिए। यही तो उम्र है, यही तो समय है। तो ये था कैसा जाएगा मोटा मोटा कुंभ राशि का टाइम पीरियड। तुलसी के पत्तों का सेवन कर सकते हैं, माता तुलसी पर रोज सुबह दिया जला सकते हैं और छोटे लोटे में जल भी चढ़ा सकते हैं। ये रेमेडी आप जरूर अपना सकते हैं। तो ये था कुंभ राशि का पंद्रह से इक्कीस जुलाई का टाइम पीरियड। अब हम वीडियो में आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे हमारी आखिरी राशि मीन राशि के जात को। मीन राशि का पंद्रह से इक्कीस जुलाई का टाइम पीरियड कैसा जाने वाला है। मीन राशि गुरु की वो राशि है जो कि ज्ञान की राशि को रिप्रेजेंट करता है, जो कि एंड को रिप्रेजेंट करता है, ज्ञान के उस अंधकार को रिप्रेजेंट करती है ये राशि जब आपको फ़र्क नहीं पड़ता। आप यूजुअली देखोगे मीन राशि वाले जातकों को एक टाइम के बाद इनको बहुत लोगों से बहुत फ़र्क नहीं पड़ता, वो क्या बोल रहा है, क्या सोच रहा है, मेरे कपड़ों के बारे में, मेरे लुक्स के बारे में, इनको फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि इनको पता है कि इनको ज्ञान है, किसी भी सेक्टर का वो ज्ञान हो सकता है। मीन राशि वाले जात को छोटा भाई बहन अगर कोई है उसका सहयोग मिल रहा है, और अगर नहीं मिल रहा है तो आप अगर आस्क करेंगे, उससे पूछेंगे तो ज़रूर आप पे मिलेगा। आपके घर, आपके रिश्तेदार यही आपके आसपास खड़े होने वाले हैं जो कि बहुत क्लोज हैं आपसे। आपके पिता, आपके पिता तुल्य व्यक्ति आपके कई विशेष कार्यों में आपको सहयोग देते हुए नजर आएंगे। आपके मित्र आपसे मिलने की योजना बना सकते हैं, पर शायद आप उनसे ना मिल पाओ। व्यस्तता में ये समय कहीं ना कहीं तो जाएगा। बिजी बड़ो हो, सुबह शाम बिजी हो, आपकी वाइफ, आपके घर वाले भी शिकायत कर सकते हैं कि थोड़ा घूमने फिरने का प्लान बनाओ। और घूमने फिरने से याद आया, मीन राशि वालों बहुत मन करेगा इधर उधर ट्रैवल करने का कि चलो यार थोड़ा सा ऋषिकेश घूम आते हैं, चलो थोड़ा मनाली घूम आते हैं, चलो थोड़ा गोवा घूम आते हैं, मन करेगा आपका। हो सकता है कि इस सप्ताह नहीं तो अगले सप्ताह आप घूम भी आ जाओ। लेकिन सेहत पे तो मैं आपको तब से चेतावनी दे रहा हूँ जब आपकी साढ़े साती शुरू हुई थी, और आज फिर चेतावनी दूंगा और हर उस वीडियो में चेतावनी दूंगा जब तक साढ़े साती आपकी ख़त्म नहीं हो जाएगी। सेहत, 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 अपने हेल्थ पे ध्यान दीजिए, अपने पेट पे ध्यान दीजिए, लीवर पे ध्यान दीजिए, अपने पैरों पे ध्यान दीजिए, कहीं ना कहीं अपने खान पान को व्यवस्थित करिए। अगर कर चुके हैं तो आप अच्छी सेहत को भोग रहे हैं, नहीं किया है तो आपको पता है कि मैं किस तरह की चेतावनियां आपको दे रहा हूं। प्रेम और वैवाहिक जीवन की बात करूंगा तो यहाँ पर देखने को मिलता है कि दोनों के बीच में झिझक हो रही है, कुछ कहना चाहते हैं अपने पार्टनर से, कह नहीं पा रहे हैं।
आपको पता है कि जो मैं कहना चाहता हूँ ये मेरे कहीं ना कहीं डीप डिज़ायर हैं, लेकिन अभी इसको कहूँगा बुरा मान के मुंह फुला कर बैठ जाएगा। आपको इस चीज़ को कहीं ना कहीं अंदर से कचोटेगा कि यार मैं खुलकर भी अपने पार्टनर के साथ अपनी बातें नहीं कह सकता। लेकिन किसने कहा स्ट्रेट फॉरवर्ड होकर बोलिए? आप अपनी बातों को घुमा फिरा कर बोल सकते हैं, तारीफ़ों के पुल के बीच में उसको बांध कर सामने प्रेजेंट कर सकते हैं, आपका पार्टनर उसे ज़रूर समझेगा। कहने का तरीका कैसा है ये डिपेंड करेगा, लेकिन कहीं ना कहीं ये झिझक आपको परेशान करेगी आपके लव पार्टनर को लेकर। यही साथ ही साथ घरेलू कार्यों में भी काफ़ी व्यस्त नज़र आते हैं। घर से रिलेटेड घर खरीदना है, घर को सजाना है, घर को संवारना है, घर की ईएमआई भरनी है, इस तरह के विचारों में भी आप व्यस्त नज़र आते हैं। डॉग से बड़ा प्यार बढ़ सकता है आपका, हो सकता है डॉग खरीद के भी ले आए, लेकिन अगर नहीं भी है तो यहाँ पर रेमेडी आपकी डॉग से रिलेटेड ही है। मीन राशि के जात को आपको डॉग को किसी भी तरह से सर्व करना है, फूड खिलाना है, प्यार करना है, पुचकारना है, खुद नहीं कर सकते कोई और कर रहा है तो उसको उसका फूड खरीद के दे देना है, तो भी आपके बिगड़ते हुए काम बन जाएंगे इस सप्ताह। इस सप्ताह थोड़ा रिलैक्स करने का मन करेगा, कहीं ना कहीं काम करते रहोगे, मीटिंग में बिजी रहोगे, लेकिन मन रहेगा कि यार मज़े करने हैं मुझे, मूवी देखने जाना है, घूमने जाना है, कब करूं, कैसे करूं, कहाँ टाइम निकालूं, इस तरह का ये सप्ताह सोच शुरू होगी और इस सप्ताह में यही खत्म हो जाएगा। तो ये था कैसा जाएगा मीन राशि का आने वाला ये पूरा सप्ताह। हमने आपको पूरा डेडिकेटली समझाया कि मेष से लेकर मीन का ये सप्ताह कैसा जाएगा। आपको हमारे साप्ताहिक राशिफल के वीडियो कैसे लगते हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करिए और अपने घर परिवार के जितने भी व्हाट्सएप ग्रुप हैं उनके साथ ज़रूर शेयर करिए। और जैसा कि मैंने आपको वीडियो की शुरुआत में इंट्रोडक्शन दिया था, हमारे astrology के लाइव बैच अब शुरू हो चुके हैं और आप अगर ज्योतिष सीखना चाहते हैं, लाइव क्लासेस में मेरे साथ ज्वाइन होना चाहते हैं तो आप इस कोर्स को ले सकते हैं। इसका ब्रोशर क्या है, किस तरह से आपको ज्वाइन करना है इसको, उसके लिए डिस्क्रिप्शन में आपको कुछ कॉन्टैक्ट नंबर और एक फॉर्म मिल जाएगा, उसको आप फिल आउट कर सकते हैं। मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे।